आदा होता आदा बोरा फुबाजी मैं दर्मजा को खीच कर देख रहा था की सही से बंद है की नहीं सच मैं क्या इसका मतलब अभी तुझे भूख नहीं लगा है ठीक है तो फिर इससाइज कर ले जा इस रसी को लेकर बाहर जाकर इससाइज कर ले ठीक है जा रहा हूं तुम इस रसी को लेकर कहा जा रहे हैं सबसमा देख बीड़ी जू फुबाजी मुझे एकसरसाइज करने के लिए बोले है मैं भी तुम्हेरे साथ रस्टी लेकर एक्सरसाइज करूंगा और आहा मिल गया मुझे रस्टी जा जल्दी लेकर आख एक्सरसाइज करना बहुत जंजट है दिर्जू एक्सरसाइज करना बहुत जंजट है मेरे दिमग में एक आईडिया आया है बीजू चल उस हंदा के साथ एक खेल खेलते हैं हाँ चलो पुला पुला हंदा हो ओ ये हंदा तू हम दुनों के साथ रस्ते खिचने वाला खेल खेलेगा लेकिन लेकिन तू हार जाएगा हम दुनों से सच में क्या भूला के उटू भूला खेच खेच बिरजू खेच जो और से खेच खेच जल जो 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 और से खेच बोला पकर कर रखना किचो तेज और तेज खेच खेच जो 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 लगा का है चेच मेरे दिमाग में एक आइडिया आया है बोला मैं जब तुझे बोलूंगा तो तू जो और से खेचना अब तुम लोगों को समझाएगा बोलू बोलू जो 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 और से खेच बोलूंगा तो देखने में सिर्ख मूटा है लेकिन तेरे में हिमत नहीं है क्यों मेरे साथ लड़ने आता है तू हंडा के साथ है रश्चिक इसमे में हार गया लेकिन एक नया आइडिया आया है कुछी देर बाद हंडा घार जाएगा तभी हम लोग उसके साथ हाँ भूंदा वह इसे हम दोनों को हारा दिया इसका बदला तो हम दोनों को लेना ही परेगा ठीक है जारू लेंगे बदला उससे चल चल हंडा के पास चल क्यों रे हम दा एक और बर खिलेगा तू उसका हम तो भूला के बगवे से जित बाद हो अच्छा उसके बिर्गा है जित अब खिलेगा चल बूलू तो भूर तेज से गिरेंगे ये धेला खना ठीक है हम बाद ठीक है ठीक है मैं हूँ मैं हूँ तेरे साथ तो फिर चल रसे खिच बूलू चल जो उसे खिच यह फिच कर दिखा तू हमें फिर से हरा पाएगा की नहीं है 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 हाँ यह क्या यह तो दर्वाजे निकलाया यह भूंदा तू यह ठीक नहीं किया है ही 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 दो रस्ती बंधकर में की चिचन रूम के दर्वाजे से बंध दिया था और तुझे पता भी नहीं चला फुफाजी मेरे बज़े से कीचन रूम में तला लागा दिये थे यह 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 क्या मेरे कीचन रूम का दर्वाजा कैसे तुट गया तुम दोनों में से कौन तोरा है बताओ फुफाजी यह हंदा ने तोड़ा यह दर्वाजे यह कीचन रूम के दर्वाजे में रस्ती बंधकर खीच कर तोर दिया देख इतना हिम्मत तुझे में धुरूगा नहीं, खाना चोरी करना चाहता है तो, पित-पित कर तरह हट्टी-पत्ले कर दूँगा मैं आज, मारेंगे फुफजी, यह तो भागो, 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 मैं कह रहा हूँ, हंदा तू रुख जा, हंदा तू रुख जा, हंदा तू रुख जा, मैं मैं मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया है, मैं कह रहा हो तू रुख जा, हंदा तू रुख जा नहीं तो अच्छा नहीं होगा, भागेगा, तू कहा तक भागेगा, मैं तेरे पिछे बाक्त तू कहा प्पागाई गाए गावागा के मगने लिग आज पसके लगटाएं तीन दी बारीच होने के बार आज धूम निकला है किटना अच्छा लग रहा है ना गबू हाँ ठीक बोला है तूँ ओई रुक रुक बरना खोली मार दूँगा अब मुझे कोई नहीं पकड़ सकता ए टबू ए टबू वो देख जिल तोड़कर कैदी कैसे भागे जा रहा है टबू कुछ कर नहीं तो ये सांती नगर असांती अगर बन जाएगा टबू वेकिन मैं क्या करनों गबू तुक कुछ बटातों अरे यार कुछ तो कर ठीक है रुक रुक मैं कुछ सोच रहा हूं देख चोर अब केशी भी किमत पे नहीं भाग पाएगा देख चोर देख तेरे सामने एक लंबा दिवाल है तुम यहां ते नहीं भाग पाओगे अब तुम उस दिवाल से तकडा जाओगे हां एक ऐसे हुआ सच में टपून अज तुम्हरे बजाए से इतना खतरनक कैदी भागने से बज़ गया चल थाने में गबू अब हम लगवे चलो घर करके हैं ठीक है चलो गबू हां बोलो सोच रहा हूं इस बाइस जिवाली में एक हीड्रो केटर में ड्रेश ले लूँ अरी भापरी भाप खरिदने में तो बहुत पैसा लगेगा इतना पैसा तु लाएगा कहां से टबू तेंशन अगर कोई फाइडा ने चलो कहीं से घूर कर आटे हैं चलो तब बननननननननननननननननननननननननननननननननननननन लग रही है गबू मुशे याद आगिया ओ देख देख जो उचिंग जेल से भागा चाहिदी वह ही है वह भेज बजल लिया है शाधू का अने यह तो फूई दनों लरके मैं भागू यह से अपने जम बचा के हाँ सुन सुन तुम जल्ली जाकर पुलिस को खबर दो अब तक हम उसको फचा कर रखते हैं ठीक है कैदी तो बहुत जोर से भाग रहा है इसको तो अठकाना होगा ओ साधू बबा ओ साधू बबा सुनो ना ओ साधू बबा अब मैं क्यों पिर से पकल लंगे लो यह तो डोने लगा इसको कैसे भी न कैसे करके रोकना होगा एक दिमाग में आईडी आया जेखो तुमारे सामजे एक बईक है चड़ो चड़ो उसके चड़ो उसके चड़ो ऊम्चारर फूक चड़ो चुक अरे यह तो एक बईक ख़डा है इस पर बैथ के बाग जाओंगे तो इसका बाभ भी नहीं पगर पायेगा मुझे यह रहा यह रहा चोड नकली डारी लागा कर सन्याशी बनकर घुम रहा था चल सैतान थाने में देखिए कि अब फिक्स ना भाग जाए अब तुम निश्चिन्थों कर रहो चल थाने में चल चल तबू अब हम लोगी वापस चलते हैं हां चलो चलते हैं यह है गोपल फार्ड कि तुम गोपाल से ज्यादा बुद्धि मानों तो मैं तुम्हें उपहार में सौव स्वन मुद्राएं और उसके साथ सा जमी ज्याजाद भी दूँगा हां महराज यह तो बहुत खुशी की बात है तो मैं चलता हो प्रणाम गोपाल को तो बेवकूब बनाने को कह दिया पर बेवकूब बनाओंगा कैसे अरे वो गोपाल लजर आ रहा है रुक जाओ अभी तुमको बेवकूब बनाता हो अरे सालूराम क्या बात है अरे मैं तो तुम्हें ढूनते ढूनते यहां आया हूँ क्यों क्या हुआ है तुम्हारी मा शायद आप ये क्या ये क्या मेरी मा मर गई ये क्या हो गया मेरी मा मुझे छोड़ कर चली गई कल्लू ये तुम पकड़ों में घर जाता हूं जा रहा हूं गोपाल पूरा बेवकुब बना दिया अब लाइए मेरा पुरसकार शर्त यह था कि गोपाल खुद आकर सिकार करे कि तुम उसके जादा बुद्धी मानों तब जाकर मैं तुम्हें पुरसकार दूँगा शायतान कहीं का तुम मुझे बेवकुब बना कर मेरा मसली खालोगे रूख सबक सिखाता हूं वह आ रहा है रूख आज मैं तुझे मजा चाखाता हूं कालू राम मेरा एक काम कर दोगे तुभारे सर पर मटका रख देता हूं महाराज आप देखिए मैं कितना बुद्धिमान हूं देखिए महाराज गुबाल खवाज मैं फिर बेवकुब बना दिया वह बोला ता यह गुड़ वाला मटका बाजार ले जाने के लिए और मैं यह मटका आपके पास लेकर आ गया बेवकुब कन्लुराम तुम जिसे गूर समझ रहे हो वह गूर नहीं क्या है कितना बद्बू दे रहा है क्या दुरगंध है महराज आप बताए प्रकृतिक में बुद्धिमान कौन है जो गलत बातों पर विश्वार्श करता है वह या मिठी बातों से जो दुष्मनों को सबक सिखाता है वह सच में गोपाल तुम ही सबसे ज्यादा बुद्धिमान हो बोलो कलू राम हाँ जी महराज कलू राम ये लो तुम अपना पुरसकार गोपाल ये लो तुम अपने उच्च बुद्धि का पुरसकार अब तुम दोनों खुश हो ना प्राचीन समय की बात है संकर सर्मा नामा के बद्र पुरुष ग्राओं में रहते थे कुछ दिन पहले ही वे सांती निकेतन में एक घर खरीदे थे घर खरीदने के कुछ दिन ही बात एक विचित्र प्रकार की घटना घटी एकिस्व किसी सद्वी में भूत ये तो चम्बू की बात है अगर ऐसा नहीं होता तो रात के समय जंगला पर पत्थर कौन मारता बारामदे में हट्डी और खोपड़ी पड़ी रहती है दर के मारे पत्नी और बच्चे उस घर में नहीं जाना चाहते इसलिए सोचता हूँ अगर आप अगया दे तो बोलो बहुत दिनों से इच्छत था कि मैं अपने आखों से भूठ देखूं अगर मैं आपके उस घर में एक दुरात रह जाओं तो ठीक है कब जाना चाहते हो बताओ अगला सनिवार को इसके साथ कल ही अमोस्या है चले आप और हम दोनों चलते है ठीक है तो कल ही चलो दूसरे ही दिन संकर सर्मा उस आदमी को लेकर अपने उस नए घर पहुंचे वाँ आपका घर जितना बढ़ी है उसका चारूर का परविश और सुन्दर है अरे नमस्कार शर्मा ली आए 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 कब आए यही तो आए दो पहर में साथ में वा कौन है अरे मैं इनका दूर का संपर्ग का भती जाओं सांती निकेतन देखने आया हूं बहुत अच्छा रहोगा न दो चार दिन जी हाँ दो चार दिन रहूंगा तो ठीक है मैं भी एक दिन आकर यहाँ पर अड़्डा जमाऊंगा अभी मैं चलता हूं वादमी कौन था? वही उस तीन तला घर का मालिक है कम से कम तीन सो चार सो एकर जमीन का मालिक है वा घर बेशने वाले थे क्या कोई खरिदने वाला मिला है? भुता घर बोलकर चार और बात फैल गई है फिर इसे कौन खरिदेगा बताओ? ऐसे दुगे जी ने तो खरिदने की बात कही थी हमसे लेकिन इस घर को बेचने की इच्छा मेरी अभी नहीं है घटना उस समय के लिए तो टल गई लेकिन उसी दिन रात में आपके घर खरिदने के कुछ पहले ही साप डशने के कारण रतन नाम के एक लड़के की मृत्य हो गई थी वास्तों में वह एक पागल था उसका श्रद अच्छी तरह उसके घर वाले नहीं किये लगता है मर करके भी वह पगलामी करता है जो भी हो थोड़ी सा उधानी से रहिएगा मैं चलता हूँ अंत में यहां पागल भूत भूत पागल हो चाहे जैसे भी हो किसी के घर में तो जूता चपल पहनते हुए घुमते हुए तो नहीं देखा है हमने यह देखिए आज सुबह ही मैं आपके घर के पीछे यह पाया हूँ सुनिए आज रात में ही हमी लोग को पहरा देना होगा वह देखिए ओ कौन आ रहा है चाही बात है तो इस बर मज़ा देखिए क्या हो रहा है कौन कौन हो तुम मैं जगू मैं जगू पखला हूँ तो बेटा राखाल तुम सरमाजी का घर दखल करने के लिए मेरा नाम भूत रहकर परचार कर रहे हो तो मैं आगे ही तुम्हारा गर्दन मोरो रूगा तो ठीक है भाई आज तुम्हारे ही कारण इस घर का भुता नाम मिट गए लेकिन एक बात मेरे समझ में नहीं आ रही है क्या बात राखाल भटा चार्ज के पास तो बहुत पैसे हैं अगर वे चाहते तो अपने जमीन पर ही खूब बढ़ियां घर बनवा लेते हैं तो हमारे इस सामन्ने घर को वे दखल करना क्यों चाहते हैं कारण भूत का डर नहीं दिखाने से अपना घर तो नहीं बेचते हैं आप सांते निकेतन में आकर बात को नहीं समझ पाएं इस संसार में जो भी आता है जिसके बाद जितना रहता है वो और चाहता है राजा भी गरिब जन्त का पैसा चुरा कर बहुत महान बनता है